अक्रिस प्रिग्निंसी फेस के दौरान अपने बेबी बंप के तमाम फोटो शूट्स फैंस के साथ शेयर करती हैं मा बनना हर किसी के लिए ही बेहत खूब सुरत अहसास होता है बेशक एक बच्चे को चन्मे देना दुनिया की सबसे बड़ी खुशी है वहीं दूसरी तरफ एक पहीला के लिए मिस्कैरिश होना दुनिया का सबसे दर्द भरानुबव है कई बॉलिवर्ट सलेप्स भी मिस्कैरिश के दर्द से गुज़र चुके हैं मिस्कैरिश के बाद तलहाल तमाम सलेप्स फिर से फैमली प्लानिंग कर अपने बच्चों के साथ इंचॉई कर रहे हैं तो वहीं एक एक्ट्रेस आज तक मा नहीं बन पाई आगे की स्लाइट्स में चानिये इन सलेप्स के बारे में अमरिता राओ अमरिता राओ के खर साल 2020 में किलकारी गुंज़ी है हाला कि बेटे को जन्मे देने से पहले अमरिता राओ भी मिस्कैरिश का दर्द धेल चुकी है अमरिता ने पहले कुछ कॉंप्लिकेशन के कारण सेरोकेसी चुना था लेकिन उनकी सेरोकेसी सफल नहीं हो पाई थी और उनका मिस्कैरिश हो गया था शिल्पा शती शिल्पा शती और राचकुंद्रा ने साल 2009 में शादी की थी और साल 2012 में उनका पहला बच्चा वियान हुआ लेकिन उससे पहले शिल्पा अपनी शादी के कुछ महीने बाद ही प्रेगनेंट हो गई थी लेकिन ये ठीक नहीं रहा जिसके चलते मिस्कारेज की वज़ा से उन्हें अपने बच्चे को खोना पड़ा साइरा बानू 1966 में मशूर अभिनेता दिल कुमार के साथ शादी के 6 साल बाद साल 1972 में साइरा बानू प्रेगनेट हुई हालाकि साइरा के इस से बच्चे को जिन्दगी नहीं मिल सकी क्योंकि हाइब्रेट पेशर के कारण आचवे महीने में ही साइरा का बच्चा पेट में मर गया इसके बाद साइरा बानू कभी मा नहीं बन सकी शारुख खान बॉल्यूर के स्टार और सफल कपर शारुख खान और गऊरी खान भी अपना बच्चा खो चुके हैं आशारुक और गौरी के तीन बच्चे हैं लेकिन अपने पहले बच्चे आरियन के जन्मे से पहले गौरी का मिस्कैरिश हुआ था सन 1907 अबे में गौरी मिस्कैरिश का दर्द छेल चुकी है आमिर खान 2005 में किरण और आमिर ने शादे की थी और अब दोनों अपने तलाग का एलान भी कर चुके हैं 2009 में किरण अपने पहले बच्चे के साथ प्रेगनेंट थी लेकिन गर्परपात के कारण उन्होंने बच्चे को खो दिया इसके बाद इस कपल ने साइरोकेसी का विकल चुना और इसके माध्यम से उनका पहला बच्चा हुआ काचुल बेटी नायसा की जन्मे से पहले काचुल का एक्ट्रोपिक प्रेगनेंसी की वज़ा से मिस्कारिश हो गया था प्रेगनेंसी के 6 सब्दा के बाद काचुल और उनके पती अचुए को पता चला कि इस प्रेगनेंसी की वज़ा से काचुल के सेहत को नुक्सान हो सकता है इसके बाद ही काचुल का मिस्कारिश हो गया था